दोस्तों फिर से आज हम लोग बात करेंगे एक इंडियन फार्मा कंपनी की, बस इसका सेगमेंट अलग रहेगा, जिसमें पहले हम लोग जो बात करते हैं वो जैसे कि रिसर्च डेवलपमेंट और ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के ऊपर, ड्रग मैन्युफैक्चरिंग फार्मा कंपनी के ऊपर हम लोग बात किए हुए हैं। आज हम लोग जो बात करेंगे LUPIN लिमिटेड के ऊपर, जो कि बल्क में ड्रग बनाता है, राइट। वो मास प्रोडक्शन करता है और उसी के हिसाब से उसी सेगमेंट में उसका एक अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन है और मार्केट कैप्चर भी है, और ये इसी सेगमेंट में एक लीडिंग कंपनी है। और यहाँ पे आप लोग को पता है कि इसमें राकेश झुनझुनवाला सर का भी बहुत अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी है, और ये एक किसी को किसी को मतलब ये बात छुपा नहीं हुआ है। और यहाँ पे कैसे हम लोग को इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बनाना चाहिए, इसका प्राइस रेंज क्या होना चाहिए, इसका फंडामेंटल टेक्निकल दोनों हम लोग देखेंगे। उसके साथ साथ हम लोग फिनेंशियल भी डिस्कस करेंगे। तो मैं आगे लेके चलता हूँ और आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा सो that आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपको लेके चलता हूँ LUPIN लिमिटेड का फिनेंशियल और फंडामेंटल के ऊपर। तो ये एक लार्ज कैप कंपनी है, forty six thousand one hundred one hundred and thirty nine crore का कंपनी है, राइट। और आर ओ सी है नाइन पॉइंट टू थ्री, करेक्ट। अगर इसका पीयर्स कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग को मैं पहले से बता दिया हूँ, बल्क ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग करता है in the case of the pharma, right. तो यहाँ पे सबसे अच्छे, सबसे ज़्यादा आप लोग को दिख जाएगा डिविस लैब का, राइट। उसके बाद आपका बहुत सारा है, उस सबसे कम अगर दिखा देखा जाए लास्ट के तरफ से अगर आपको लोग रैंकिंग करोगे तो आप लोग को LUPIN दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को आर ओ सी थोड़ा सा कम मिलेगा, करेक्ट। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे इसका यहाँ पे डेट, तो डेट आपको 6,305 करोड़ का दिख जाएगा। लेकिन अगर लार्ज कैप कंपनी के पास 6,000 करोड़ का डेट है, लेकिन थोड़ा सा ठीक है, उतना ज़्यादा भी आप लोग बोल सकते हो कि उतना ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल कर आता है जीरो पॉइंट फाइव जीरो। और इसका अगर आर ओ सी सही से ढंग से परफॉर्म करता है तब जाके हम लोग का डेट टू डेट थोड़ा सा घटेगा और डेट घटने से हम लोग का परफॉर्मेंस में अच्छा सा इजाफा आएगा। और अगर प्रॉफिट लॉस के बात करेंगे तो प्रॉफिट लॉस के हिसाब से आप लोग देखोगे कि कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट था, बस आपका मार्च 2020 में ये लॉस दर्ज किया हुआ है, फिर लास्ट 12 महीने से ये लॉस ही चल रहा है। अगर क्वार्टर के हिसाब से आप लोग बात करोगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट लास्ट आपका सितंबर में नेगेटिव हुआ था और आपका दिसंबर 2019 में भी नेगेटिव हुआ था। उसके बाद मार्च 2020 लास्ट क्वार्टर जो भी है, लास्ट का last quarter, second last quarter में प्रॉफिट दर्ज किया हुआ है और यहाँ पे प्रॉफिट घटा हुआ है बट लॉस नहीं हुआ है। तो एक ये अच्छी बात है कि कंपनी एक बार प्रॉफिट कमाने के लिए कोशिश भी कर रहा है। और फ्री कैश फ्लो की बात किया जाए तो लास्ट तीन साल में आपको पॉजिटिव दिख जाएगा और लास्ट पाँच साल में भी आपको पॉजिटिव दिख जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी में जो भी प्रॉफिट हो रहा है वो कैश के हिसाब से सही ढंग से आ रहा है, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पे जैसे कि प्लेस परसेंटेज आप लोग को दिख जाएगा जीरो, कोई इसका प्लेस नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे 47% के आसपास का प्रमोटर होल्डिंग है, जो कि एक थोड़ा सा दिक्कत की बात हो सकता है, जो कि फिफ्टी परसेंट हम लोग का थ्रेशोल्ड होना चाहिए, उससे थोड़ा सा कम है। और यहाँ पे अगर हम लोग इन्वेस्टर्स में जाके देखते हैं तो पूरा डिटेल हम लोग को पता चल जाएगा कि एफ I I का अपना जो होल्डिंग्स है वो अच्छा खासा घटाए हुए हैं। जैसे कि आप लोग को दिख जा रहा होगा कि 25% था, फिर 24% हो गया, फिर 22%, then again 21% तक आ चुका है। बट डी I I अपना जो भी है स्टेक होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, तो थर्टीन से फोर्टीन, फोर्टीन से सिक्सटीन, then sixteen से एटीन, राइट राइट 18.57। तो यहाँ पे पब्लिक का भी यहाँ पे थोड़ा सा घटा हुआ है शेयर होल्डिंग आप लोग बोल सकते हो, और लेकिन प्रमोटर होल्डिंग आप लोग का कंसिस्टेंट है लास्ट आप लोग देखा जाए तो सात से आठ क्वार्टर से, करेक्ट। तो ये वाला आप लोगों को देखना ज़रूरी है, या क्योंकि यहाँ पे आप लोग का एक इन्वेस्टमेंट डिसीजन में एक अच्छा खासा बूस्ट मिल सकता है इसके द्वारा। और यहाँ पे आप लोग को और कोई देखना चीज़ है नहीं। और यहाँ पे जैसे कि डेट थोड़ा सा पहले से घटा हुआ है, मैं जितना एनालिसिस किया हुआ था, और यहाँ पे और कैश फ्लो भी सही से आ रहा है। तो हम लोग सीधा चलते हैं टेक्निकल पे। तो टेक्निकल क्या बोल रहा है, एक अच्छा खासा मूवमेंट दिया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे मैं शूट कर रहा हूँ सत्रह तारीख को, सत्रह तारीख को आठ बजे सुबह शूट कर रहा हूँ मार्केट खुलने से पहले। तब का बात यह है कि यहाँ पे अच्छा खासा एक मूवमेंट दिया हुआ है, बट ये मूवमेंट ज़्यादा सस्टेन नहीं करेगा और आप लोग को उसका रीजन मैं आगे बताते जाऊँगा, आप लोग देखते रहिए। उसके बाद वन वीक में आप लोग देखोगे कि यहाँ पे भी एक अच्छा खासा एक मूवमेंट दिया हुआ है, राइट। और वन मंथ के हिसाब से अगर आप, आप लोग देखोगे देन यहाँ पे भी एक अच्छा खासा क्रॉसओवर के बाद एक ऊपर की तरफ अच्छे इंटेंसिटी के साथ उछाल दिया हुआ है, राइट। तो यहाँ पे आप लोग को देखना ज़रूरी है कि आप लोग को क्या करना है क्या नहीं करना है, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर हम लोग फिर से आ जाते हैं ट्वेंटी एंड टू हंड्रेड वाला जो चार्ट है, जो कि हम लोग का लॉन्ग टर्म व्यू बताता है, यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि जो भी इसका चार्ट है तो ट्वेंटी ई एम ए के साथ ही ये लपेटा हुआ रहता है, ये ट्वेंटी ई एम ए के साथ ही काम करता है। जब भी यहाँ से दूर जाता है एक बार वापस आने के लिए कोशिश ज़रूर करता है। और यहाँ पे जो ब्लू लाइन और रेड लाइन के अंदर में जो बीच में जो रिलेशनशिप है, जो रिवर्स ट्रायंगल बनाने का, वो रिवर्स ट्रायंगल फ्लैटन पैटर्न में बन रहा है। और यहाँ पे जो भी क्रॉसओवर होगा उतना रिलायबल नहीं होगा अभी के लिए, because यहाँ पे जो नेगेटिव जो आपका रिवर्स ट्रायंगल बन रहा है वो ज़्यादा शार्पनेस के साथ नहीं बना हुआ है। तो यहाँ पे ज़्यादा लॉन्ग टर्म व्यू देखना उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, बट फिर भी आप लोग मल्टीप्लाई बाय टू का एक बार रिटर्न मिल सकता है अग-, अगर ये क्रॉसओवर होता है। अगर आप लोग चैनल के साथ जुड़े हुए तो अच्छी बात है, आप लोग को अपडेट मिल जाएगा। मैं पोस्ट में अपडेट डाल दूंगा, अगर नहीं हो तो एक बार जुड़ जाइए सो that मैं आपको अपडेट सही ढंग से पहुँचा सकूँ, करेक्ट।
उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे एक जो भी हम लोग का कैंडलस्टिक होता है बहुत रिलायबल पैटर्न होता है, तो यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि बहुत बड़ा बड़ा ग्रीन कैंडल विथ अच्छा वॉल्यूम, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है, तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है। लेकिन इसमें क्या हो सकता है मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर मैं यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ करता हूँ, एक सेकेंड, यहाँ पे अगर फिबोनाची मैं ड्रॉ करता हूँ, आपका लोअर पॉइंट से लेकर हायर पॉइंट में मैं टच करता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि लगभग आपका जो भी है यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ यहाँ पे टच किया गया है 1019 का, करेक्ट। तो यहाँ पे जब भी क्रॉसओवर हुआ है और ये वाला क्रॉसओवर भी अच्छा खासा हुआ है, तो यहाँ पे एक इजाफा आने के लिए कोशिश किया जाएगा, बट ये एक बहुत ज़्यादा मूवमेंट हो चुका है, तो यहाँ पे एक नीचे आने के लिए कोशिश करेगा और यहाँ पे आप लोग को एक नीचे नीचे की तरफ से एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करने के लिए मौका भी मिल सकता है, करेक्ट। बट ज़्यादा लंबा हम लोग को इन्वेस्टमेंट करना नहीं है इसमें, क्योंकि रीजन आप लोग को पहले से मैं बता चुका हूँ। और यहाँ पे फिर जो डाइवर्जेंस है, ये एक डाइवर्जेंस बन रहा है धीरे धीरे, एक हायर हाई और लोअर हाई का, जो कि एक नेगेटिव बायस है, एक बियरिश डाइवर्जेंस है। और इस बियरिश डाइवर्जेंस के साथ अगर आप लोग काम करोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिल सकता है। तो यहाँ पे वॉल्यूम डाउन होने के लिए भी थोड़ा सा कोशिश हो सकता है, तो यहाँ पे वेट एंड वॉच रहेगा। तो आप लोग को इस इसके हिसाब से आप लोग को डिसीजन लेना है और यहाँ पे आप लोग को इसी हिसाब से प्राइस को आप लोग नीचे जब आ जाए तब आप लोग को उसके उसमें काम करना है। तो फिर हम लोग चलते हैं इसका निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट क्या है। तो यहाँ पे कोरिलेशन कोफिशिएंट निकल के आता है 0.54, इसका मतलब है, और पहले से थोड़ा सा घटा भी हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ से जो भी निफ्टी के साथ रिलेशन है यहाँ से थोड़ा सा कम हो रहा है और निफ्टी के साथ जो भी व्यू है आप लोग का LUPIN के साथ, उसका व्यू उतना ज़्यादा मैच नहीं करना चाहिए। हालांकि 0.5 के थोड़ा सा ऊपर है, बट धीरे धीरे ये जो नीचे घट रहा है तो इसके ऊपर आप लोग को देखना है, आप लोग को इसमें भी थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना है। और इसके साथ साथ अगर निफ्टी ऊपर जाता है तो LUPIN उतना ज़्यादा ऊपर जाने के लिए चांसेस नहीं है। होगा, होगा तो अगर 1000 पॉइंट अगर इजाफा आता है निफ्टी में, लेकिन इसमें 50% का अपसाइड आप लोग को देखने के लिए मिल सकता है। तो ये था हम लोग का एक technical analysis on the Lupin. तो इसको मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। यहाँ पे अगर फंडामेंटल एनालिसिस देखा जाए तो यहाँ पे एक अच्छा खासा आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा और यहाँ पे आरओई भी आपको नेगेटिव दिख जाएगा। तो हम लोग को एक लॉन्ग टर्म व्यू के लिए इसको नहीं लेना चाहिए। और यहाँ पे जैसे कि आप लोग को दिख गया कि एफ आई ए का घटा हुआ है आपका शेयर होल्डिंग और डी आई ए का बढ़ा हुआ है और रिटेल इन्वेस्टर का भी घटा हुआ है, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर आप लोग रैंकिंग के लिए बोलोगे तो सेवन आउट ऑफ टेन आप लोग को रैंकिंग देना चाहिए इसमें।
फिर यहाँ पे एक क्रॉसओवर दिख दिख रहा है, तीनों में एक अच्छा खासा इजाफा देखने के लिए मिल सकता है, देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पे ज़्यादा सस्टेन नहीं करेगा वैसा मेरे को लग रहा है। और यहाँ पे एक बार नीचे आने के लिए कोशिश करेगा और मैं अगर रेंज की बात करूँ तो 950 के नीचे एक बार आने के लिए ये कोशिश करेगा LUPIN, राइट। और यहाँ पे अगर आप लोग रिवर्स ट्रायंगल का कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है उतना शार्पनेस के साथ। अगर भी यहाँ पे क्रॉसओवर होता है तो आप लोग को ज़्यादा लंबा टाइम तक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट में रिटर्न नहीं मिल सकता, ये एक multibagger नहीं हो सकता, राइट। और यहाँ पे अगर बात करोगे कैंडल स्टिक के ऊपर एक लॉन्ग टर्म हाई के ऊपर चल रहा है और यहाँ पे जैसे कि आप लोग को जैसे मैं बताया कि एक बार नाइन नाइन फोर्टी के नाइन फिफ्टी के लेवल तक आ सकता है। अगर ये वाला लेवल तोड़ता है तो एक बार एट फिफ्टी के नीचे भी आ, आने के लिए कोशिश भी कर सकता है। और यहाँ पे एक हायर हाई बन रहा है जो कि एक अच्छा खासा गिरावट दिखाने के लिए कोशिश कर सकता है आगे, करेक्ट। और यहाँ पे जब भी जब भी गिरावट आएगा तब आप लोग को पता चल जाएगा कि इसमें आपको कौन सा लेवल में आप लोग को काम करना है। और ये वाला जो भी आपका है ये ज़्यादा शार्पनेस के साथ नहीं है, वो मैं मानता हूँ। और जो भी गिरावट होगा इसका जो रिजल्टेंट होगा उतना ज़्यादा शार्प नहीं होगा। तो आप लोग को 940 से 900 के बीच में आप लोग को एक लेवल देखने के लिए मिल सकता है आज पर दिस आपका डाइवर्जेंस के हिसाब से, राइट। फिर हम मैं चलता हूँ इसका निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट 0.54, जो कि एक अच्छा खासा कोरिलेशन कोफिशिएंट है, बट धीरे धीरे डाउन हो रहा है और निफ्टी के साथ जो भी व्यू रहेगा उतना ज़्यादा से ज़्यादा कोरिलेट आप नहीं करना चाहिए LUPIN के साथ, राइट। तो ये था हम लोग का आज का एनालिसिस और यहाँ पे आप लोग को कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए। कोई भी डाउट हो वो भी पूछ सकते हैं और अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर दीजिए और अगर चैनल में पहली बार है तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे आपका और अपना फैमिली का पोर्टफोलियो का ख्याल रखिए। तब तक के लिए धन्यवाद।